नमस्कार दोस्तों, आप सभी के लिए एक बड़ी खुशखबरी लेकर के आ गया हूं और वो खुशखबरी ये है दोस्तों कि श्रम विभाग के तरफ से इंस्पेक्टर के पद पे भर्ती आ गई है और यही खुशखबरी आप लोगों को बताने वाला हूं। तो इसी पद के बारे में ए टू जेड, चाहे एज क्राइटेरिया हो, सिलेक्शन प्रोसेस हो, सिलेबस हो, कंप्लीट डिटेल्स देने वाला हूं दोस्तों। इसमें किसी भी प्रकार का एग्जाम फीस नहीं लगने वाला है और किसी भी प्रकार का फिजिकल नहीं होने वाला है। ओनली एक सिंगल रिटन एग्जाम, फिर मेरिट और ज्वाइनिंग, बस यही है दोस्तों। तो इसी भर्ती के बारे में कंप्लीट डिटेल्स आसान भाषा में, चाहे सिलेबस हो, सिलेक्शन प्रोसेस हो और एज क्राइटेरिया, फीस, हर एक चीज़ आसान भाषा में बताने वाला हूँ दोस्तों। चैनल पे आप बने रहिएगा, वीडियो को जरूर लाइक कीजिएगा, आपका एक लाइक हमें मोटिवेशन देता है दोस्तों। अभी तक आप सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको हर एक प्रकार के गवर्नमेंट जॉब की जानकारी मिले, वो भी आसान भाषा में दोस्तों। ठीक है दोस्तों, तो चलिए, ये बच्चा है मेरा, ये आ गया है, इसके वजह से कोई डिस्टर्ब ना हो। ये इतना दुष्ट है कि कंधे से उतर नहीं रहा है, उतार रहा हूँ तो दोस्तों ये ऐसे करके चाब रहा है, पैर से पकड़ ले रहा है, इसके वजह से इसको उतार नहीं पा रहा हूँ। ठीक है दोस्तों, तो चलिए, ये जो है ना श्रम विभाग, इसका बता दूं अप्लाई डेट, ये जो इंस्पेक्टर के पद पे भर्ती आया है और इसमें दो तीन प्रकार के पद है, उसका भी डिटेल्स आप लोगों को बताने वाला हूँ। ठीक है, तो अप्लाई डेट की बात करें तो 6/5/2023 से 30/5/2023 के बीच में इसका अप्लाई डेट है दोस्तों। ठीक है, आप अप्लाई जरूर कीजिएगा, यानी कि इसका ऑनलाइन अप्लाई स्टार्ट हो गई है। ठीक है, अप्लाई जरूर कीजिएगा। एज क्राइटेरिया की बात करें तो ये दोस्तों 21 से, सॉरी वहां पे 18 लिखा गया था <clears throat> लेकिन ये 21 साल से 35 साल के बीच में अगर उम्र है आप लोगों का तो आप जरूर इसमें अप्लाई कीजिएगा। ठीक है दोस्तों, cg shram vibhag inspector के पद पे भर्ती है। ठीक है, छोटा मोटा पद नहीं है। ठीक है, और एप्लीके-, एप्लीकेशन जो मोड है, बहुत सारे भर्ती ऑफलाइन मोड में आती है, ऑनलाइन मोड में आती है, तो ये ऑनलाइन मोड में है दोस्तों। ठीक है, फीस, फीस यानी कि हर एक प्रकार के गवर्नमेंट जॉब की जो भी अप्लाई फीस होता है, मतलब एप्लीकेशन या ऑनलाइन अप्लाई आवेदन आता है, उसमें एग्जाम फीस या आ, कुछ भी प्रकार का फॉर्म फीस लेता ही लेता है। लेकिन इस भर्ती में जीरो जीरो फीस है, चाहे आप कोई सा भी कैटेगरी कैंडिडेट हो, जनरल, ओबीसी, ईडब्ल्यूएस, कोई सा भी कैंडिडेट, यानी कि आपको ऑनलाइन रजिस्टर्ड करना है या सिर्फ अप्लाई कर देना है, आप अपना मोबाइल से भी अप्लाई कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, मेल फीमेल दोनों अप्लाई कर सकते हैं इस पद पे। पूरा देखिए आपको इस वीडियो में पूरी समझ आ जाएगा, यानी कि आप मेल कैंडिडेट है तब भी अप्लाई कर सकते हैं, फीमेल कैंडिडेट है तब भी अप्लाई कर सकते हैं। अब ये जो इंस्पेक्टर के पद पे भर्ती है तो स्वाभाविक सी बात भाई, निरीक्षक के पद पे भर्ती है तो ग्रेजुएशन लेगा ही, तो ग्रेजुएशन मंगा है। ठीक है, ग्रेजुएशन यानी कि डिग्री आपके पास कोई सा भी होना चाहिए, कोई सा भी डिग्री होना चाहिए, पास होना चाहिए, आप अप्लाई कर दो भाई। ठीक है, बस कोई सा भी डिग्री। उसके बाद पद का विवरण, यानी कि ये जो टोटल पद है ना, उसमें कौन कौन सा पद पे भर्ती है, तो पहला तो सहायक श्रम पदाधिकारी, चार पद है, तिरालीस सौ ग्रेड पे पे, ठीक है, तिरालीस सौ ग्रेड पे पे इसका सैलरी रहेगा, चालीस पैंतालीस ऊपर भागेगा, ठीक है दोस्तों। उसके बाद उसके बाद है दोस्तों श्रम निरीक्षक, यानी कि वही इंस्पेक्टर है। इंस्पेक्टर बोले जाए तो चौदह पोस्ट है, अट्ठाईस सौ ग्रेड पे पे आपका सैलरी रहेगा। इसके बाद बता दूं श्रम उपनिरीक्षक यानी कि सब इंस्पेक्टर, ठीक है, सोलह पद है, चौबीस सौ ग्रेड पे पे, यानी कि टोटल चौंतीस पद होता है दोस्तों, ठीक है। अब ये जो चौंतीस पद पे वैकेंसी आया है ना भाई, आप लोगों को ऐसा मौका नहीं मिलेगा श्रम विभाग में इंस्पेक्टर के पद पे भर्ती। पद भले कम है लेकिन बता दूं इसका इसका पोस्ट इतना अच्छा है ना, जो पुलिस इंस्पेक्टर होता है ना उसके पे प्रेशर ज़्यादा रहता है, मतलब हर एक का अपना अपना वर्कलोड होता है, लेकिन इसका बेस्ट है, आप जरूर अप्लाई कीजिएगा। हर एक का अपना अपना कलम का वो है भाई, ठीक है, लेकिन श्रम विभाग बेस्ट है आपके लिए, ठीक है। अब ये जो श्रम विभाग के वैकेंसी आए हैं, इसमें सिलेक्शन प्रोसेस की अगर आप बात करते हो तो सिलेक्शन प्रोसेस में सबसे पहले तो इसमें रिटन एग्जाम होगा, फिर रिटन एग्जाम के आधार पर आपका मेरिट बनेगा, उसके बाद आपको डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन, मेडिकल और फिर पुलिस वेरिफिकेशन, बस इतना है। फिजिकल किसी भी प्रकार का नहीं होने वाला है। अब इसमें क्या होगा, 150 क्वेश्चन आएगा, 150 नंबर का, one by four negative marking रहेगा, नो फिजिकल है दोस्तों, मैं पहले ही बता दिया हूँ। आप इस भर्ती का वेट कर रहे हैं ना, यानी कि आप अगर डिग्री कर रखे हैं ना भाई, तो आपको इससे बढ़िया मौका नहीं मिलेगा, ठीक है। छत्तीसगढ़ श्रम विभाग के इंस्पेक्टर पद से बढ़िया आपको कहीं नहीं मिलेगा यार। इसको आप अप्लाई करो फॉर्म, अपना कैरियर बनाओ, ठीक है। ग्रेजुएशन पोस्ट पे है, सहायक श्रम मतलब इंस्पेक्टर, सब इंस्पेक्टर के पद पे भर्ती है, सीधी बात, ठीक है। तो आप जरूर फॉर्म फिल कीजिए, ऐसा मौका बार बार नहीं मिलेगा। अभी चुनावी सीजन आने वाला है ना, इसके लिए भर भर के वैकेंसी आने वाली है, ठीक है, मेरा यही मानना है, भर भर के वैकेंसी आने वाली है, तो आप सभी बच्चे इस मौका का फायदा उठा लो, चाहे वो सेंट्रल गवर्नमेंट लेवल की हो या स्टेट गवर्नमेंट लेवल की हो दोस्तों, भर भर के आपको वैकेंसी आएगी। और अगर ये मौका अगर आप मिस कर लेते हैं ना 2024 तक, 2024 के अप्रैल तक, 2024 अप्रैल के आसपास में लोकसभा का चुनाव है, यानी कि हमारे माननीय प्रधानमंत्री जी का, तो अप्रैल और अभी के बीच में भर भर के वैकेंसी आने वाली है। अगर इस बीच में अगर आप कुछ नहीं किए ना तो पाँच साल वेट कीजिएगा, ताली ठोकते रह जाओगे। मेरा कहना यही है दोस्तों, ये मौका का आप सदुपयोग कर लो। इसीलिए मैं और हर एक दिन वीडियो ढूंढ ढूंढ के ढूंढ ढूंढ के बना रहा हूँ, ताकि किसी न किसी बच्चे का भला हो जाए, ठीक है दोस्तों। कुछ भी कमेंट है कमेंट कीजिए, व्हाट्सअप नंबर दिया हुआ है, व्हाट्सअप कीजिए। apply link भी मैं आप लोगों को दे दे रहा हूँ। बहुत सारे बच्चे ने बोला कि सर डिस्क्रिप्शन में दे दो या करो, मैं डिस्क्रिप्शन में दे देता हूँ, लेकिन एक डर रहता है यार, उसके लिए वजह से नहीं देता, teligram में देता हूँ। चलो ठीक है, आप लोग इतना बोल रहे हो, notification teligram में डाल दे रहा हूँ, apply link भी teligram में डाल दे रहा हूँ, apply link इसका डिस्क्रिप्शन में दे दे रहा हूँ। आप लोग अगर बोलोगे, आप लोगों को डिस्क्रिप्शन नहीं मिलता है तो आप क्या कीजिएगा, ये जो वीडियो का टाइटल लिखा रहता है ना, जैसे श्रम विभाग करके, उसके नीचे में मोर लिखा रहता है, ठीक है। अब ये डॉट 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 लिखा रहता है, तो यहाँ पे आपको मोर पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद सब नीचे में देखिएगा कि apply link लिखा होगा, ठीक है, apply link, वहाँ पे आप क्लिक कर दीजिएगा, आपको डायरेक्ट अप्लाई के वेबसाइट में आप चले जाएंगे। ये जो श्रम विभाग की वैकेंसी आया है, ठीक है दोस्तों। और नई भर्ती की जानकारी के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए, वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया लाइक कर दीजिए, आपका एक लाइक हमें मोटिवेशन देता है दोस्तों। तो ऐसा मौका आपको नहीं मिलेगा दोस्तों, मैं बार बार बोल रहा हूँ। बहुत सारे बच्चे जो सब इंस्पेक्टर इंस्पेक्टर के पद पे तैयारी करते रहते हैं, लेकिन कुछ कारणवश या मेडिकली अनफिट रहते हैं, तो वो जैसे किसी को चश्मा लग गया तो वो बच्चा अप्लाई नहीं कर पाता, अब उसको सिक्स बाई सिक्स आँख चाहिए, तो इसमें आप फॉर्म फिल करो, आपका हो जाएगा, ठीक है दोस्तों। क्योंकि इसमें देखिए ये जो मेडिकल सर्टिफिकेट है ना, ये मेडिकल सर्टिफिकेट आपको बता दूं, आपको जिला चिकित्सालय से बनवा करके सबमिट करना है, स्वाभाविक सी बात बन जाएगा, आपका हो जाएगा, मेडिकल का कोई टेंशन नहीं है। बाकी पुलिस वगैरह मेडिकल क्या होता है, ज़्यादातर जो सेंट्रल गवर्नमेंट वगैरह आप सब सीआरपीएफ बीएसएफ जानते ही हो, उसमें खुद का मेडिकल लेता है, खुद का मेडिकल लेता है, मेडिकल बोर्ड होता है वो मेडिकल करा देता है, उनका खुद का डॉक्टर रहता है। तो उसमें बहुत सारे बच्चे का लाइफ तो वहीं पे आँख चश्मा के वगैरह के वजह से ख़त्म हो जाता है। तो ये मौका आपको नहीं मिलेगा, मैं सीधा से बोल रहा हूँ, ठीक है दोस्तों। फॉर्म जरूर अप्लाई कीजिएगा, अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिए। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नई अपडेट, नई गवर्नमेंट जॉब की जानकारी के साथ। तब तक के लिए दोस्तों जय हिंद।